Hello friend, welcome to easy learning, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे IBPS RRB clerk pre level का एक पजल। I hope कि आपको ये पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। देखिए दोस्तों, मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ वो एग्जाम लेवल के जिस जैसे क्वेश्चन होते हैं उसी लेवल का बना रहा हूँ। ज़्यादा ना टफ है ना ज़्यादा ईजी है। प्री में सब कुछ ईजी आता है तो आपकी स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, तो इसीलिए एग्जाम लेवल के क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे जो वीडियो है वो आप तक पहुंच पाए। आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कर सकते हैं वीडियो को, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। 8 person A B C Q R S T and W were born on different months in same year. एक ही मतलब साल में अलग अलग मंथ पे 8 लोग का जन्म होता है। जनवरी, फरवरी, February, March, June, July, October, November and December, but not necessarily in same order. लेकिन सेम ऑर्डर में उनका बर्थ हो रहा है ये हमें नहीं पता, मतलब जनवरी में ए का हो रहा है, बी का फरवरी में हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। तो not necessarily in the same order. तो अलग अलग हमें 8 मंथ भी दिए हुए हैं। तो सबसे पहले जब मंथ है ना तो मंथ को आपको लिख लेना है कैसे सीक्वेंस में, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जून, मई, जून, जुलाई, ठीक है ना, उसी सीक्वेंस में लिखना है। ऐसा नहीं है कि फरवरी पहले मार्च बाद में, ऐसा नहीं, सॉरी फरवरी पहले लिख लिया उसके बाद जैन लिखा, ऐसा नहीं करना है। जिस सीक्वेंस में जो मंथ आते हैं उसी सीक्वेंस में आपको लिख लेने हैं, ठीक है ना। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिख लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, जून, जुलाई, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर को मैंने यहाँ पे लिख रखा है। तो सबसे पहले जैन में कितने डे होते हैं, 31 होते हैं, ये भी आपको लिख लेने हैं। अभी कौन सा लीप ईयर ऐसा कुछ यहाँ पे लिखा नहीं तो मैं 28 डेज लिख रहा हूँ फिर में, फिर 31, जून में 30 होता है, जुलाई 31, अक्टूबर में, नवंबर में 30, दिसंबर में 31। ओके, अब स्टार्ट करते हैं। A was born in a month which has a less than 30 day. Less than 30 का मतलब कितना होता है, एक ही है लेस देन 30, ये फरवरी जिसमें 28 डेज है, ठीक है ना। तो A was born in a month which has less than 30 days, तो फिक्स हो गया कि ए इधर जन्म हुआ है, ए का फरवरी में इसका जो है वो बर्थ हुआ था। उसके बाद बात करते हैं C was born in a month which has a 30 day. C कौन से महीने में पैदा हुआ जिसमें 30 डे है, तो 30 डे वाले कितने महीने, जून और नवंबर। तो दो पॉसिबिलिटी बनती है, चलिए बना लेते हैं। दो पॉसिबिलिटी से हमें डरना नहीं है, बना लेना है। तो सी इधर, सी इधर भी हो सकता है या फिर इधर हो सकता है, ठीक है ना, बना लिया। उसके बाद there were 3 person born between C and S. C और एस के बीच में 3 लोग, तो ऊपर तो 3 लोग आ नहीं सकते, तो 1 2 3 छोड़ के एस, ये नीचे एस 3 छोड़ के एस नहीं आ सकता, तो 1 2 3 छोड़ के एस, ठीक है ना। No one born between S and R, S और आर के बीच में कोई पैदा नहीं हुआ, तो मतलब एस और आर दोनों के नज़दीक होने चाहिए, ठीक है ना। या तो एस इमीडिएट अबव are होगा या फिर इमीडिएट बिलो are होगा, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोनों नज़दीक होने चाहिए। तो एस के इमीडिएट अबव तो आर हो नहीं सकता, तो एक ही जगह बची आर, इस तरह आ जाएगा। तो ये दोनों इमीडिएट क्या कह सकते हैं कि नज़दीक है ना। No one born between S और आर, एस और आर के बीच में कोई पैदा नहीं हुआ। इधर एस हो गया तो आर नीचे तो आ नहीं सकता, तो आर इधर आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। The number of a person were born between Q and T is same as W and T. Q और टी के बीच में जितने पैदा हुए उतने ही डब्ल्यू एंड टी के बीच में पैदा हुए। तो इस तरीके से कंडीशन से आपको एक बात पता चल जानी चाहिए कि Q और W के बीच में ही T होना चाहिए। ये Q और W अपनी पोजीशन चेंज कर सकते हैं, लेकिन T कहाँ पे होगा, इसके मिडल में ही कहीं पे होगा। Q और W के बीच में ही T होना चाहिए। Is same. Okay, B was born just before, just after W, और जस्ट आफ्टर W कौन पैदा हुआ है, B। Okay, तो मैंने इसको इस कंडीशन ऐसे लिख लिया, ठीक है ना। B was born just after W, just after W। Okay, अब हमारे पास जो कंडीशन दी उसको हम लिखते हैं और अरेंज करते हैं। तो मान लो Q यहाँ पे, ओके, हम कौन से लेंगे, ये नहीं लेते, ये लेते हैं कि W के इमीडिएट नीचे B होना चाहिए। तो यहाँ पे W होगा लेकिन B नहीं आ सकता, W होगा तो B नहीं आ सकता, एक ही जगह है W, उसके इमीडिएट नीचे B आ गया। यहाँ पर एक ही जगह बची है जिसके W और इमीडिएट नीचे B आ गया। अब Q, T और W बचा था, तो Q और W के बीच में T होना चाहिए। तो मान लो Q इधर रखता हूँ तो इन दोनों के बीच में कहीं T नहीं आएगा, तो हमें Q को इधर रखना पड़ेगा, T को इधर रखना पड़ेगा। तो W और T के बीच में कितना एक, और सॉरी W और T के बीच में एक है और Q और T के बीच में भी कितना एक, तो सेम ये कंडीशन फॉलो हो रही है। इधर हम रख के देख रहे हैं तो इधर नहीं होगा सेट, क्यों? क्योंकि हमने कहा था कि W और Q के बीच में T होगा तभी ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है। तो W इधर है, मैं Q इधर रख रहा हूँ और T इधर रख रहा हूँ। तो मान लो W और T के बीच में दो लोग हैं, लेकिन यहाँ पे तो Q और T के बीच में बहुत सारे हैं। या फिर मान लो मैं T इधर लेता और Q इधर लेता, तो W और T के बीच में कितना 1 2 3, लेकिन Q और T के बीच में तो बहुत सारे लोग हैं, तो सेम नहीं होता, तो ये पॉसिबिलिटी कैंसिल हो जाएगी। तो ये जो है वो आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thank you very much.